हलो सुडेंट स्वागते आप सभी का आपके अपने चैनल गॉट ग्लासेज पर गॉट ग्लासेज यानि मैस भी एन मस्ति भी तो अच्छो आप लोगो के लिए जो पी वाई क्यू सिरीज हमने स्टार्ट करिए उसका मकसद सिर्फ एक और एक मकसद है कि आपके बोड एक्जा नाये उससे थोड़ा सा अपर लेवल की त्यारी करने के ऐसा नहीं कि इतना ही आप छोड़ दें क्योंकि कभी कभी कुछ ट्रिकी कुश्चन भी आ जाते हैं जो डिस्क्रिशन बॉक्स है उसमें जाना है वहां पर उसका लिंक दिया हुआ है वहां से जाके आप हार्ड कोपी या सॉफ्ट कोपी जैसा भी आप पढ़ने में कमफर्डेबल फील करते हैं वैसे आप उसको पर्चेस कर सकते हैं और अपनी एक्जाम की प्रिपरेशन बह आती है और यह दोनों के दोनों चैप्टर ऐसे हैं कि आपके बहुत मतलब आप बड़े अराम से यह नंबर ले सकते हो मेट्रीश और डिटर्मेंट दोनों चैप्टर मिलाकर 10 मार्क्स के चैप्टर है और यह 10 के 10 मार्क्स आप बड़े अराम से ले सकते हो थोड़ी से महनत करके आपके नंबर बड़े अच्छे से आ जाएंगे Determinant वाले chapter के अंदर Determinant की कुछ properties है Determinant की properties होगी, Adjoint की properties होगी Inverse की properties होगी, सारी properties आपको अच्छे से learn कर लेनी है तो अब यहां पर कहता है कि A is a square matrix of order 3 by 3 such that determinant of A equals to 4 then 3 times of A of इसका Determinant तो यहां पर आपको properties ही use करनी है यह तो scalar quantity होती है हम इसको बाहर निकाल देते हैं अब बाहर निकालते हैं तो इसकी power उतनी ही हो जाती है जितना इसका order होता है तो order था इसका 3 by 3 तो मतलब यह 3 की power 3 होगा determinant of A अंदर रह जाएगा तो 3 की power 3 होगा 27 determinant of A की value आपको दे रहे हैं 4 answer आगया 1, 0, 8 यह आपका answer आगया तो next question है हमारे पास A square minus A equals to 0 यह आपको दिया हुआ है then the inverse of matrix A आपको इसका inverse निकालना है तो ऐसे question में जब आपको equation दी होगी inverse निकालने के लिए इस equation को आप A inverse से multiply कर दो A inverse into A square सभी को A inverse से multiply कर दो plus A inverse into I यहाँ पर 0 है तो 0 से multiply करेंगे तो खैज 0 ही आजाएगा वो A inverse को A से multiply करेंगे A बचेगा inverse को किसी matrix से multiply करते हैं तो I आता है I को किसी से भी multiply करोगे तो वही matrix आती है तो A inverse की value निकालने है इन दोनों को वहाँ shift कर देते हैं तो A inverse आ जाएगा I positive हो जाएगा A negative हो जाएगा तो I minus A यानियो option बनेगा C यहाँ पर कहता है कि जो points आपको दे रखे यह यह points को linear point है तो X की value बताओ तो जब point को linear होते हैं तो उस case में जो area of triangle होता है वो 0 के बराबर होता है अब area of triangle का formula आप use करेंगे तो उसमें पहले यह point आपको लिखने होते हैं 1, 1, 1 यह 0 के बराबर होता है area of triangle में यहाँ half भी आता है पर लेकिन जब कुलिनर वाला question होगा तो इस half को यहाँ पर लिखो या मत लिखो क्योंकि यह इदर जाके 0 होई जाएगा ठीक है तो इसको हम solve करते है अब इसको solve करने के लिए हम 1 से इसको किया हमने तो इसको और इसको छोड़ेंगे 5 minus 7 minus 2 आ गया फिर minus 3 इसको और इसको छोड़ेंगे तो x minus 2 फिर plus 1 इसको छोड़ेंगे तो आएगा 7x minus 10 तो यह बन गया हमारे पास minus 2 minus 3x plus 6 7x minus 10 तो 7x minus 3x 4x हो गया यहाँ पर आएगा 10 और 2 12 minus 12 plus 6 यानि minus 6 तो 4x की जो value है वो 6 आजाएगी यानि x की value आएगी 3 upon 2 x की value 3 upon 2 यहाँ कहता है solve the following system by kramer rule यहाँ पर आपको kramer rule से इसको solve करना है solve करेंगे तो यहाँ पर 2x के बीच में एक sign होना चाहिए 2x यहाँ पर बीच में sign है minus का 2x minus y ठीक है यहाँ पर minus का sign है इसको आप ठीक कर ले equals to 17 और यहाँ पर है 3x plus 5y equals to 6 तो यह दो equation है आपके पास 2x minus y equals to 17 3x plus 5y equals to 6 सबसे पहले हम kramer rule में d निकालते हैं d के लिए यहाँ पर इसकी coefficient लेते हैं x का y का minus 1 इदर से 3 इदर से 5 इसको solve करेंगे 5 to 10 plus 3 तो यह आगे आपके पास 13 फिर इसके बाद निकालते हैं d1 तो d1 में जो यह constant value है यह first column में आ जाते हैं और यह इदर आ जाएंगे 17,5 जा 85 plus 6 यानि आ जाएगा 91 और d2 की value निकालेंगे तो पहला column सेम रहेगा और यह दूसरे column में 17,6 shift हो जाएगा तो 6 to the 12 minus 51 तो यह आ जाएगा minus 39 तो जब x की value क्या होती है x की value होती है d1 upon d तो d1 आपके पास 91 है यहाँ पर 13 है यहाँ पर आगा answer 7 y की value होती है d2 upon d minus 39 upon 13 यह आगा minus 3 आप अपनी values को check भी कर सकते हो कि answer आपका ठीक है या नहीं तो x की value 7 मालो मैंने यहाँ पर डाला तो यह बना 21 और 3 मैं यहाँ पर डालूँगा तो आएगा 15 तो 21 में से 15 minus करेंगे तो आपके पास आजाएगा 6 यानि answer आपका ठीक है ठीक है उसके बाद जो next question है उस पर चलते है next question में कहता है determine the integral value integral value मतलब answer आपको integers में find करना है with the matrix A is singular यह वाली जो matrix है यह singular है तो जो matrix singular होती है तो उस case में जो determinant होता है वो 0 के बराबर होता है तो इसका जो determinant है यह 0 के बराबर हमें रखके चलना है अब इसका determinant निकालता है यहाँ से x plus 1 into इन दोनों को multiply करेंगे x plus 2 into x minus 6 minus 2 फिर यह वाली term लेंगे sign change करेंगे तो plus 3 हो जाएगा इसको और इसको छोड़ेंगे तो यहाँ से minus 5 से इसको multiply करते है minus 5 x plus 30 फिर minus का sign 2 for the 8 फिर इसके बाद plus 4 इसको और इसको छोड़ेंगे तो यहाँ से minus 5 आ गया minus 4 into में x plus 2 equals to 0 तो यह सबको पूरी bracket को solve करके आपको equation बना लेनी है इन दोनों को multiply करोगे तो आएगा x square minus 4 x minus 12 और फिर यह minus 2 इदर से आगे आपके पास 3 पहले इसको solve कर लेते है minus 5 x 30 minus 8 22 इदर से अंदर इसकी bracket को करते है minus 4 x minus 8 इन दोनों को आपसे multiply करेंगे x square से करते है तो x cube minus 4 x square minus 12 x minus 2 x 1 से करेंगे इन सबको यह आ गया 3 से करते है 3 5 जब 15 और 66 इदर से आजाएगा minus 20 minus 16 minus 32 अब यहाँ पर इखटा करो x cube उसके बाद x square वाली term एक यह है एक यह है बस यह दो term है तो minus 4 plus 1 यानि minus 3 उसके बाद minus 12 और minus 2 minus 14 14 में 4 add करोगे 18 18 में 15 add करोगे तो आजाएगा 33 33 में 16 add करोगे तो आजाएगा 47 अब जो constant terms है वो देखो minus 14 यह हो गया minus 14 और minus 20 कितना हो जाएगा minus 34 minus 34 और minus 32 minus 66 और plus 66 है तो यह सारे constant खतम होगे यह equation बचे इसमें से x common निकालो आप पहले तो x square minus 3x minus 47 यहाँ पर चेक करो यह 47 नहीं आ रहा है यह 47 आएगा तो factor तो इसके बनेंगे नहीं इसको एक बार चेक करो बस क्या आ रहा है x वाली time देखो एक बार दुबारा minus 12 minus 2 minus 14 minus 14 और minus 4 minus 18 minus 18 और minus 15 minus 33 33 के अंदर आप 16 add करोगे तो 49 आएगा लेकिन factor तो फिर भी नहीं बनेंगे तो यहाँ पर देखो इसके factor तो अब भी बनेंगे नहीं यह 49 के table में ऐसे 7749 होता है तो 3 तो हमारा उससे बनेगा नहीं तो यहाँ पर दो factor हमारे पास है एक तो x है और एक यह है अगर यह mcq होता तो हमारा answer हम मतलब यह निकाल सकते थे x equals to 0 लेकिन यह mcq नहीं है तो आपको इसमें दिखाना पड़ेगा कि जो बाकी value है आपकी वो non integral value आ रहे है integral तो हमारे पास यह आ गया तो इसको अब solve कैसे करेंगे इसके लिए आपको quadratic formula यूज करना पड़ेगा तो quadratic formula के एक wording क्या formula क्या होता है formula आपको याद हो तो minus b plus minus b square minus 4ac divided by 2a तो यह formula आपको यह apply करना है तो minus यहां already b minus में तो यहां plus हो जाएगा plus minus b का square 9 हो गया minus 4 into a a मतलब x square का coefficient और c आपके पास है minus 49 divided by 2a तो यह बनेगा आपके पास 3 plus minus 49 को 4 से आप multiply करोगे तो आजाएगा आपके पास 196 196 में 9 add कर दोगे आजाएगा 205 अब 205 के factor तो होते नहीं है तो यानि यह value आपकी integers में नहीं आएगी तो आप last मिली देंगे therefore integral value is integral value is 0 जो subjective है तो आपको पूरा है शो करना पड़ेगा subjective नहीं होता तो फिर हमारा answer निकली जाता उसके बाद इकिए next question पर चलते हैं यह फिर mcq आगे हमारे पास 2023 में यहाँ पर कहता है कि a और b square matrices है order 3 है such that determinant of a is this and determinant of b is this what is the value of this तो इसी तरह का question हमने starting में भी किया था लेकिन वहाँ पर 3 a था यहाँ पर 3 a भी है तो वैसे ही काम करेंगे पहले तो scalar quantity है उसको बाहर निकालेंगे कितनी बाहर भाहर निकलेगे जितनी power होगी into में determinant of a b अब determinant of a b में जब दो हम आपस में multiply करते हैं matrix को उनका determinant निकालते हैं तो उसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं यह 3 की power 3 तो यह हो गया इसको दोनों को ऐसे अलग लग करके आप लिख सकते हों तो 27, determinant of a आपको दियावा minus 1 determinant of b दियावा 3 इसको multiply करेंगे आजाएगा minus 81 option बन जाएगा d यहाँ पर आपको x की value भूचता है कि रहाएगी इसकी जो value है यह इसके बड़ाबर है तो यहाँ पर इसको solve करने से पहले आप एक काम ये कर सकते हो इस row के अंदर x, x, x है तो इस x को आप common निकाल सकते हो अगर निकालना चाहो तो और direct कर सकते हो ठीक है ऐसा कोई ज़्यादे है नहीं issue की common निकालने से कुछ जादा असान होगा, ऐसा कुछ है नहीं तो two से हमने determine निकाला इसका x minus 9x तो आजाएगा minus 8x फिर minus 3 इसको और इसको चोड़ेंगे x minus 4x यानि minus 3x plus 2 9 minus 4 यानि 5x और यह plus में 3 है equals to 0 अब यहाँ पर आपने इसको solve करा आगया minus 16 इदसे आजाएगा plus 9 इदसे आजाएगा plus 10 plus 3 equals to 0 10 और 19, 19 minus 16 करेंगे 3x आगया, इस 3 को अधर ले जाएगे minus 3, x की value आगी minus 1, option आगया यहाँ पर कहता है find the inverse find the inverse of the matrix and hence show that a into a inverse equals to i तो इसका आपको पहले inverse निकालना inverse निकालने के लिए आपको cofactor चाहिए उससे पहले determined भी चाहिए तो पहले आप determined निकालो तो determined आगया आपके पास minus 1 say into करेंगे किसको minus 4 यह और यहाँ से minus 3 आ जाएगा minus 7 उसके बाद यह वाला जो element लेंगे तो sign change करेंगे ठीके, इसको और इसको छोड़ेंगे आ जाएगा 12 plus 1 13 उसके बाद plus 2 है score इसको छोड़ेंगे 9 minus 1 यह आ जाएगा आपके पास 8 ठीके, इसको solve करते हैं तो 7 minus 13 plus 16 तो 16 minus 13 3 आ गया, 3 plus 7 10 आ गया तो determined दो आ जाएगा इसके पास आपके पास इसका 10 ठीके, अब उसके बाद आपको, इसके वो निकालने है cofactors तो cofactors निकालेंगे c11, c12, c13, c21, c22, c23, c31, c32, c33 तो c11, c12, c13 यह तो आपके यही बनेगे जो यहाँ bracket के अंदर है यह तो minus 7 दुबारा निकालने के जरूद नहीं यह 13 आ है, इसका sign change करके लिखेंगे यहाँ पर आ गया 8 sign द्यान रखना कि आपके इसके, इसके, इसके और इसके इन 4 के sign change करने होते है second row, first column देखो second row, यह हो गई first column यह आ गया, यहाँ से 4 minus 6, minus 2 हो गया sign change करके लिखेंगे, plus 2 second row, second column minus 4 यह, और plus 2 यह, यानि minus 2 हो गया फिर second row, third column minus 3, plus 1 minus 2, यहाँ लिखेंगे, plus 2 फिर देखो, third row first column, 1 plus 2 3 हो गया third row, second column करेंगे minus 1, minus 6, minus 7 sign change करके लिखेंगे third row, third column 1, minus 3, minus 2 इसके बाद आप निकालेंगे इसका adjoint तो adjoint आपके पास आता है इसका जो co-factor निकाल रहे है इसका transpose हमारे पास जो फार्मूला होता है A inverse का A inverse का फार्मूला होता है adjoint of A divided by determinant of A तो determinant आपके पास आया 10 उसको तो यहां लेग तो ठीक है और adjoint हमारे पास ही आ चुका है इन्वर्स तो मरा निकल गया अब आगे कराए कि यह verify भी करना है आपको तो यह verify हमें अगर ना भी दिया होता तो भी हमें verify कर लेना चाहिए क्योंकि A को अगर उसके इन्वर्स से multiply करतेंगे तो हमेशा आई आना चाहिए अमें उससे पता लग जाता है कि हमारा answer ठीक है या गलत है तो A को हम उसके इन्वर्स से multiply करते है A आपके पास यह है minus 1, 1, 2, 3, minus 1, 1, minus 1, 3, 4 और A इन्वर्स आपके पास 1 by 10 minus 7, 2, 3, minus 13, minus 2, 7, 8, 2, minus 2 अभी जो स्केलर क्वांटिटी है 1 by 10 इसको आप बहार ही लिखलो बाक्यों को multiply करो यहांसे देखो यहांपर 7 हो गया 7 minus 13, minus 6, minus 6 plus 16 यानि आगया यहांपर 10 इससे minus 2, इससे minus 2 minus 4 यह 2, 2 जा 4, plus 4 यह आजाएगा 0 इससे करेंगे minus 3, plus 7 4 हो गया, 4 और यह minus 4 यह 0 हो गया 3, 7 जा 21, minus का इससे plus 13 21 में से 13 minus करेंगे, आजाएगा आपके पास 8 ठीक है, minus का और यह plus 8, 0 इससे आगया 6 और plus 2, 8, 8 और 2, 10 फिर यहांसे 9 9 minus 7, 2 2 और minus 2, 0 यहां पर करते है, plus 7 और minus 39 और plus 32 तो 32 और 7 को plus करते है, 39 आएगा और एक minus 39 यहां से आया था तो मतलब 0 अगर आप वरबली कर सकते हैं ठीक है नहीं तो आप element जो जो multiply करके आ रहे हैं उनको लेख लो फिर उनको आपस में बाद में solve कर लो गलत मत करना बस minus 2 और यहां से minus 6 minus 8, यहां से आगया plus 8 0 हो गया, minus 3 और 21 तो 21 में से 3 minus करेंगे, आपके पास 18 18 आगया और यहां 4 तूजा 8 तो 18 में से 8 minus करोगे यहां आजएगा आपके पास 10 अब इस 10 से इन सबको divide करोगे तो आजएगा 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1 तो identity matrix आगया prove भी हो गया, साथी पता भी चल गया answer हमारा बिलकुल ठीक है यहां पर कहता है using matrix method solve the following system of equation तो matrix method यूज करना है तो इसमें अब आपके पास आपको पहले A matrix बनानी होती है तो 1, minus 1, 1, 2, 1, minus 3, 1, 1, 1 ठीक है, x, y, z की coefficient तीनों equation में से ले लिए उसके बाद एक matrix x बनती है इसमें जो variables आते हैं ये लिखेंगे और एक matrix आपके बनेगी b बैद हैगा 4, 0, 2 ठीक है, constant value term यहां से 4, यहां से 0, यहां से 2 जो आपने पिसले question में किया 1, यहां से 1, plus 3, 4 हो गया इसका sign change करेंगे इसको और इसको छोड़ेंगे 2, plus 3, 5 फिर यहाला element आगया 1 इसको और इसको छोड़ेंगे 2, minus 1, 1, 5, 9, और एक 10 determined इसका भी 10 आगया अब इसके फिर co-factor निकालो C11, C12, C13 C21, C22 C23, C31 C32 and C33 तो यहां पर 4 आगया इसको प्लस 5 है तो sign change करके लिखेंगे इसको प्लस 1 उसके बाद 2, 1 देखो second row, first column minus 1 यह, minus 1 यहां से minus 2 sign change करके लिखेंगे second row, second column, 1 इसको प्लस 1 यहां यहां जीरो second row, third column, 1, plus 1, 2 sign change करके लिखेंगे minus 2 third row, first column, 3, minus 1 2 हो गया third row, second column, minus 3, minus 2, minus 5 यहां लिखेंगे plus 5 third row, third column, 1, plus 2, 3 इसके बाद हम निकालते हैं इसका adjoint तो adjoint हो गया आपके पास इसको co-factor के ट्रांस्पोस कर दो 4, minus 5, 1, 2, 0, minus 2, 2, 5, 3 तो मारे पास इससे बन गया A inverse A inverse का फार्मुला होता है adjoint of A divided by determinant of A तो determinant आपके पास 10 तो यहां से आगया 4, 2, 2, minus 5, 0, 5, 1, minus 2, and 3 अब हों में X, Z की value निकालनी है तो यह जो relation आपके पास आता है यह relation कैसे बनता है यह relation बनता है हमारे पास कि अगर हम A को X से multiply करेंगे तो B आता है ठीक है इसको इस से multiply करेंगे तो यह left hand side की equations बन जाएंगी तो X की value होती है A inverse इंटू में B इस A को हम उदर shift कर देते यहां पर X की value हम put करेंगे X, Y, Z A inverse हमारे पास था 1 by 10 इंटू 4, 2, 2, minus 5, 0, 5, 1, minus 2, 3 और जो B है, B की value आपके पास है 4, 0, 2 यहां से आगे आपके पास 1 upon 10 इन दोनों को मेट्रिक्स को multiply करते है यहां से देखो 16 इसको करने की जरूती नहीं 0 हो जाएगा 16 plus 4, 20 इज़से आएगा minus 20 और plus 10 तो minus 10 हो गया इज़से आगे 4 और 3 तो जाद 6 यहां गया 10 अब 10 से इन सबको आप रिवाइट करते हैं 2 minus 1, 1 इसका मतलब x की value आगे 2 y की value minus 1 और z की value plus 1 अपने answer को इस तरह का जो question आएगा आपके बास 4 या 5 नंबर में आएगा तो इसको आप verify ज़रूर कर ले ना कि आपका answer ठीक है या नहीं तो 2 minus 1 और 1 तो यहां पर देखो 2 रखते यहां minus 1 minus 1 plus 1 हो गया तो 2 plus 1 3, 3 plus 1 4 या आणसर आपका ठीक है बाकियों से भी अगर time मिले तो बाकियों में रखके भी check कर ले उसके बाद अब 2023 compartment में question था हमारे पास की point आपको दे रखे हैं और point कुलिनियर दे रखे हैं तो x की value find कीजिए तो उसी तरह का question है जैसे आपने पीछे किया था भी कुलिनियर वाला तो उसमें आप यहां पर 2 minus 1 minus 3 4 और तीसरा point है आपके पास x 5 आप क्योंकि point कुलिनियर है तो इसका जो determinant है इसको आपको 0 के बराबर रखना है 1 by 2 यहां पर mention करो यहां मत करो क्योंकि mcq है अगर mcq नहीं होगा तो कर देना mention तो अब यहां से इसको solve करते है 2 4 minus 5 minus 1 यहां पर sign change करेंगे इसको और इसको छोड़ेंगे minus 3 minus x plus 1 जैसे आएगा minus 15 minus 4x तो इदर minus 2 minus 3 minus x minus 15 minus 4x तो minus 4 और 1 minus 5x हो गया minus 15 minus 5 minus 20 हो गया इसको दाट इन साइड में ले जाओगे plus 20 x की value आजाएगी minus 4 option बनेगा इसमें a अब यह question हमारे पस SSN region में था 2023 कंपार्टमेंट में करता है असरसन में करता है कि if a is a square matrix of order 3 such that determinant of adjoint of a equals to 144 then the value of a is this तो यह करता है कि adjoint of a का अगर determinant आपको दिया हो है 144 तो इसका जो फार्मुला होता है यह होता है determinant of a की power n minus 1 इस 144 को 144 को आप लिख सकते हैं यहाँ पर इसका order कितना दिया हो है order दिया हो है आपको 3 ठीके तो यहाँ पर order दिया हो है इसको 3 करदो और इसको करदो आप 12 की power 2 यहाँ भी determinant of a आजाएगा 12 की power 2 तो यहाँ पर इस power 2 को उटाने का मतलब है कि आप इसका square root कर रें तो square root कर रहे हैं तो value plus minus 2 नों आ सकती है तो determinant of a की value plus minus 12 आ सकती है यानि assertion हमारा ठीक है ठीक है region में जाते हैं तो कह रहा है कि if a is an invertible matrix of order n then adjoint of a is equals to this यानि यह कह रहा है कि जो determinant of adjoint of a उसका formula यह होता है यही हम यहाँ पर use कर रहे है that means यह इसको correctly explain भी कर रहा है तो इसमें assertion region में अगर assertion ठीक है और region उसको correctly explain कर रहा है तो option बनता है आपका a तो इसमें option बनेगा आपका a यहाँ पर यह case study थी ठीक है इस case study के अंदर यह compartment में case study आई थी यही last question है इसका और यह case study आपकी चार marks में थी तो सबसे पहले तो कहता है कि 10 student were selected on a school on the basis of values of giving awards and were divided into three groups 10 student को select किया गया उनको 3 अलगलग groups के अंदर divide किया गया the first group comprises hard worker second group has honest and law abiding student and the third group contains vigilant and obedient student तो 3 type के students की category divide कर दी गई double the number of the student of the first group added to the number in the second group gives 13 while the combined strand of the first and second group is 4 times that of third group assume that x, y and z denote the number of student in the first, second and third group respectively तो इसमें आपको assume करने के जरूद नहीं उसने आपको दिया हुआ है कि पहला group है उसमें student x है दूसरे group में y है तिसरे group में z है अब कहता है write the system of linear equation that can be formulated from the above described situation तो पहले आपको इसमें equation बनानी है तो इसने कहा कि हमारे पाद total student is में 10 तो यानि तीनों category में जो student select हुए इनका total होगा 10 ये पहली equation आगई फिर दूसरे equation के लिए कहता है यहाँ पर इदर जाएंगे कि double the number of student of the first group यानि 2x हो गया added to the number in the second group gives 13 इसको अगर हम second group में add करें तो ये 13 देता है तो यानि यह आगी आपके पास second equation फिर उसके बाद कहता है कि while the combined strength of the first and second group is four times that of the third group जो first और second group की combined strength है वो third वाले group की four times है यानि x plus y is equals to four times of z इस z को आप इदर shift कर देंगे तो ये बन जाएगा x plus y minus 4z equals to 0 ये बने गया आपकी equation third तो ये आपके पास जो first part है वो हमारा आ गया second part में कहता है कि write the coefficient matrix says A coefficient matrix मतलब इसके जो coefficient से हम बनाते है ये आपका बन गया A यहां से 1, 1, 1 जैसे 2, 1, z कर नहीं है तो 0 लिखेंगे और यहां से 1, 1, minus 4 ये बन गया आपके पास second part का answer आप कहता है write the matrix of the co-factor of every element of matrix A अब इसके co-factor निकालने आपको third part में आपको third part का answer minus 4 ये 0 तो minus 4 आजाएगा C 1, 2, इसको इसको छोड़ेंगे minus 8, sign change करके लिखेंगे plus 8 first row third column two minus 1 1 आगया उसके बाद second row first column तो minus 4 minus 1 minus 5 sign change करके लिखो second row second column minus 4 minus 1 minus 5 second row third column 1-1, 0 यहां तो sign change करने की ज़रू होती नहीं 3rd row, 1st column, 1 और 0, minus 1 तो minus 1 3rd row, 3rd row 2nd column, 0, minus 2 यहां लेखेंगे, plus 2 3rd row, 3rd column, 1, minus 2 यह आगया, minus 1 यह हो गया, आपके पास 3rd part इसके co-factor आगए अब 4th part में कहाता है, इसके option में कहाता है कि determine the number of student of each group तो यह करने की वैसे जरूवत नहीं है पेपर में, आपका काम इतना हो गया खतम हो गया, क्योंकि अगला काम जो है न वो थोड़ा और लेंदी, उसके लेट जोट निकालना पड़ेगा फिर उसके values निकालने पड़ेगी लेकिन यहां तो हम करेंगे सारा तो सबसे पहला काम है कि अब आप determine निकालो अब determine निकालने के लिए आपको अगर property याद हो कि किसी भी row के element को उसके co-factor से multiply करो तो determine आ जाता है तो पूरा दुबरा में वैसे calculate करने की जरूवत नहीं है हम सीथा क्या करेंगे यहां पर देखो पहले row के element है 1,1,1 इनको इनके co-factor से multiply कर देते हैं यानि 1 into minus 4 plus 1 into 8 plus 1 into 1 तो यहां से देखो 8 plus 1, 9 आगिया 9 minus 4, determine आगिया 5 तो इस तरह से आप निकाल सकते हो अगर वैसे आप normally निकालना चाते हो तो वैसे भी निकालो उसके बाद हमें चाहिए होता है inverse तो inverse के लिए पहले adjoint चाहिएगा और adjoint क्या होता है हमारे पास inverse का formula हो गया adjoint of a divided by determinant of a तो determinant तो आपके पास आगया 5 adjoint क्या होता है जो co-factor आप बनाते हो उसका transpose अभी पीछे भी हमने question करें ऐसे ही तो इसका transpose करके लिख दूँ में minus 4, 8, 1, 5, minus 5, 0, minus 1, 2, minus 1 अब हम जब इनको multiply करते हैं तो यहां से हमारे पास जो relation बनता है तो जैसे हमने पिछले question में किया था वैसे ही आप explain कर देना इसको कि हमारे पास जब multiply करते हैं तो ऐसे AX equals to B होता है X की value A inverse B होती है तो मैं सिधा अभी वहाँ पर वही कर रहा हूँ कि जो X की value होती है हमारे पास A inverse into में B के बराबर होती है inverse हमारे पास यह है इसको multiply करेंगे हम B से B आपके पास यहां से आएगा 10, 13 और 0 solve करेंगे यहां से minus 40 13, 5 जा 65 last solve को करने की ज़रूती नहीं है वो 0 यहां है तो 65 में से 40 को आप minus करोगा आजाएगा 25 यहां पर करोगे 80 13, 5 जा 65 80 में से 65 minus करोगा आजाएगा 15 यहां से करेंगे 10 पर यह भी 0, यह भी 0 अब 5 से इन सबको divide करोगे तो 5 5 जा 25, 5 3 जा 5 2 जा तो मतलब X की value 5 आगी है Y की value 3 आगी है और Z की value 2 आगी है 5, 3, 8, 2, 10 10 student थे तो 10 student हमारे आगे है तो इसी question के साथ ही है जो determinant का वीडियो है उसको महें पर ही finish करते हैं I hope आपको अच्छे से question सारे समझ में आगे है Determinant के question किस level किया है और आपको किस level की practice करनी चाहिए आज किस वीडियो में इतना ही Thanks to all of you